जो लोग ये पोस्ट छोड़कर जाना चाहते हैं जा सकते हैं।
तो क्या गदर टू के बाद अब बॉर्डर टू का नंबर है? sunny deol, जिन्होंने गदर टू जैसी इतनी हिट फ्रेंचाइजी दी है कि मूवी ने 400 करोड़ चुटकी में कमा लिए। और अब बात है कि बॉर्डर टू या फिर कोई भी उनकी नई मूवी आएगी या नहीं। बॉर्डर टू पे इसलिए ज़ोर है क्योंकि इस मूवी का जोनर जो है वो गदर टू जैसा है, इसलिए इस मूवी से एक्सपेक्टेशंस हैं कि अगर ये बनी तो ये भी चलेगी। मगर बात ये है कि क्या ये बनेगी? कुछ मीडिया रिपोर्ट्स कह रही थी कि ये मूवी के लिए अभी प्रिपरेशन शुरू हो चुकी है, लेकिन जो पिछली कास्ट है वो सेम नहीं रहेगी। sunny deol तो रहेंगे, लेकिन और जो दूसरी कास्ट है वो नहीं रहेगी। बट अब sunny deol ने अपने इंस्टाग्राम पे लिखते हुए कहा है कि मैंने अभी कुछ भी साइन नहीं किया है, मतलब उन्होंने कोई भी मूवी अभी साइन नहीं की है। तो बॉर्डर टू को हम एक्सपेक्ट करें कि ये आएगी, वो थोड़ी सी जल्दबाजी होगी। हालांकि उन्होंने ये ज़रूर लिखा कि कुछ स्पेशल ज़रूर आने वाला है कुछ टाइम में, तो क्या वो बॉर्डर टू है या उनकी कोई अलग मूवी? क्योंकि ये तो बात पक्की है कि वो अपनी अलग मूवी बनाएंगे क्योंकि उनका इतना तगड़ा कमबैक गदर टू से हो गया है। तो क्या sunny deol आने वाले टाइम पे दूसरे रजनीकांत बनने वाले हैं? रजनीकांत जी जो कि बहत्तर साल के होकर भी जेलर मूवी जैसी 300-400 करोड़ के क्लब वाली मूवी दे रहे हैं, क्या उस जोनर में आ जाएंगे sunny deol? हालांकि sunny deol अभी थोड़ा सा रेस्ट कर रहे हैं गदर टू के इवेंट्स के बाद और कह रहे हैं कि मैं काफ़ी खुश हूँ गदर टू के हिट होने से, बट अभी मैं थोड़ा सा रेस्ट ले रहा हूँ, उसके बाद ये ज़रूर देखेंगे कि हमें आगे क्या करना है। खैर, आपकी इसमें क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।